नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। तीन अप्रैल से पटना के सभी कोर्ट का बदलेगा समय। बिहार के चार लाख स्किल्ड युवाओं को मिलेगा रोजगार। अप्रैल से जमीन के सर्किल रेट में होगी बढ़ोतरी। राजगीर में होगा Five star hotel का निर्माण। Mohammad Kaif ने मैच में लब के दो अविश्वसनीय कैच। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। तीन अप्रैल से पटना के सभी कोर्ट का बदलेगा समय। पटना जिला एवं सत्र न्यायाधीश के तरफ से अनुमंडलीय और सेशन कोर्ट को दी गई जानकारी के अनुसार मौसम परिवर्तन को देखते हुए पटना जिला एवं सत्र न्यायाधीश के द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि तीन अप्रैल से बिहार की राजधानी पटना जिले में मौजूद सभी कोर्ट का समय बदल जाएगा। बता दें कि बदले गए समय के अनुसार तीन अप्रैल से कोर्ट मॉर्निंग शिफ्ट में काम करेगी, जो कि चौबीस जून तक जारी रहेगी। यानी कि अब कोर्ट में तीन अप्रैल से चौबीस जून तक न्यायिक कार्य सुबह सात बजे से शुरू होगी, जो कि साढ़े नौ बजे तक चलेगी और फिर दस बजे से शुरू होकर दोपहर एक बजे तक चलेगी। हालांकि बीच के समय में लंच अवधि को निर्धारित किया गया है। Bihar diwas के मौके पर इन चीजों का उठाए लाभ। Bihar diwas को लेकर सरकार के द्वारा बाईस, तेईस और चौबीस मार्च को बिहार की राजधानी पटना में गांधी मैदान, इसके मेमोरियल सभागार, रविंद्र भवन और बिहार संग्रहालय परिसर में कई कार्यक्रमों का आयोजन करवाया जा रहा है। लेकिन इन सब के बीच बड़ी बात यह है कि इन तीन दिनों में बिहार वासियों को सरकार की ओर से कई तोहफे दिए जाएंगे। बता दें कि इन तीन दिनों में Bihar diwas के मौके पर लोगों को फ्री वाईफाई सेवा बेल्ट्रॉन द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। इसके साथ ही पटना स्थित सिनेमा हॉल में इन तीन दिनों तक कुछ चुनिंदा फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा, जो लोगों के लिए बिल्कुल मुफ्त होगा। यानी कि इनके टिकट पहले आओ और पहले पाओ के आधार पर बांटे जाएंगे। वहीं बच्चे इन तीन दिनों में बिहार के कई पर्यटन स्थलों पर मुफ्त में भ्रमण कर सकते हैं, जिनमें राजगीर का घोड़ा कटोरा, जू सफारी, वाल्मीकि नगर स्थित व्याघ्र अभ्यारण्य, रोहतास के तुतला भवानी समेत कई स्थान शामिल हैं। Manish kashyap से आज EOU करेगी पूछताछ। बिहार बेतिया के रहने वाले यूट्यूबर Manish kashyap के घर पर कुर्की की कार्यवाही शुरू होने के बाद Manish kashyap ने अपने आप को सरेंडर कर दिया था। बता दें कि तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों की कथित पिटाई का वीडियो गलत तरीके से सोशल मीडिया में वायरल करने के आरोप में Manish kashyap ने जगदीशपुर थाने में सरेंडर किया था, जिसके बाद उन्हें EOU की टीम पटना ऑफिस लेकर आई थी। बता दें कि एक रात जेल में गुजारने के बाद आज उनसे आर्थिक अपराध शाखा के द्वारा कई मामलों पर पूछताछ की जा सकती है। इसके साथ ही यह भी जानकारी सामने आई है कि Manish kashyap को तमिलनाडु पुलिस भी पूछताछ के लिए अपने रिमांड में ले सकती है। NIA ने PFI के उन्नीस लोगों के खिलाफ किया आरोप पत्र दायर। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बीते दिन यानी कि शनिवार को राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण के द्वारा प्रतिबंधित संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के खिलाफ इस महीने अपने पांचवें आरोप पत्र में संगठन की राष्ट्रीय कार्यकारी परिषद के बारह सदस्यों के साथ उन्नीस लोगों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की विभिन्न धाराओं और गैर कानूनी गतिविधियां अधिनियम के तहत आरोप पत्र दाखिल किया गया है, जिसके बाद अब तक संघ एजेंसी के प्रवक्ता के कहे अनुसार देश भर में PFI मामले में अब तक 105 आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया जा चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके खिलाफ की गई कार्रवाई का जायजा खुद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा दिया गया है। tejaswi yadav के पिता बनने की जाने सच्चाई। बीते दिन यानी कि शनिवार को सोशल मीडिया पर बिहार के उप मुख्यमंत्री tejaswi yadav को बेटी के पिता बनने को लेकर खूब चर्चा हो रही थी, जिसके बाद यह चर्चा इतनी बढ़ गई कि इस मुद्दे को लेकर आरजेडी के एमएलसी सुनील कुमार सिंह को फेसबुक पर पोस्ट करना पड़ा, जिसमें उन्होंने tejaswi yadav और उनकी पत्नी की तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि सोशल मीडिया की यूनिवर्सिटी भी अद्भुत और कमाल की चीज होती है। इस देश में यदि गणेश जी को दूध पीने जैसा भी अफवाह फैलाना हो तो सोशल मीडिया से बेहतरीन कोई चीज हो ही नहीं सकती है, जिसका बेजा इस्तेमाल विश्व गुरु जी की पार्टी तो करती ही रहती है। भला बताइए कि जिसके घर में नए अतिथि का आगमन होना है, उनके पिताश्री को ही पता नहीं है कि मैं किसी बच्चे का बाप बन गया हूँ। बिहार के 4 लाख स्किल्ड युवाओं को मिलेगा रोजगार। बीते दिन यानी कि शनिवार को विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री मोहम्मद इसराइल मंसूरी के द्वारा कहा गया कि बहुत जल्द ही प्रदेश में IT policy लागू की जाएगी और इसके तहत ही बिहार की राजधानी पटना के डाक बंगला चौराहा पर IT topper और कई अन्य जगहों पर IT park का निर्माण किया जाएगा। उन्होंने उन्होंने बताया कि इन स्थानों पर बेरोजगार युवाओं को स्किल्ड बनाया जाएगा और इसके प्रथम चरण में बिहार के 4 लाख स्किल्ड युवाओं को सरकार की ओर से रोजगार भी मुहैया कराई जाएगी। बता दें कि विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री मोहम्मद इसराइल मंसूरी के द्वारा यह सभी बातें बीते दिन बेला स्थित राजकीय महिला पॉलिटेक्निक में नवचयनित 44 छात्राओं को नियोजन पत्र वितरण के मौके पर आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए कहा गया। इसके साथ ही उन्होंने कार्यक्रम के दौरान सभी 44 चयनित छात्राओं को अपनी ओर से शुभकामनाएं भी दी। अप्रैल से जमीन के सर्किल रेट में होगी बड़ी बढ़ोतरी। अगर आप भी जमीन खरीदने की सोच रहे हैं तो जल्द से जल्द जमीन की रजिस्ट्री करवा लें, क्योंकि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार अप्रैल महीने से जमीन के सर्किल रेट में बड़ी बढ़ोतरी आने वाली है, जिससे बिहार में जमीन की खरीद बिक्री महंगी हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिला निबंधन कार्यालय के द्वारा तैयार किए गए प्रस्ताव के मुताबिक बिहार की राजधानी पटना में जमीन की सर्किल रेट में बत्तीस प्रतिशत की बढ़ोतरी दिखाई देगी, तो वहीं फ्लैट की सर्किल रेट में चौवालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी दिखाई दे सकती है। साथ ही सरकार के द्वारा जमीन की रजिस्ट्री के लिए नया सिस्टम भी लागू किया गया है, जिसके तहत पहले जमीन की सर्किल रेट सड़क की श्रेणी में तय की जाती थी, तो वहीं अब इसकी रेट मौजावार तय किया जाएगा। हालांकि पहले इस प्रस्ताव को लेकर डीएम की अध्यक्षता वाली समिति के द्वारा मंथन किया जाएगा और फिर कैबिनेट की ओर से पास किया जाएगा। नवचयनित 461 सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति का रास्ता हुआ साफ। बीते दिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों को एक पत्र भेजा गया है, जिसमें यह कहा गया है कि विश्वविद्यालय सेवा आयोग द्वारा जिन विषयों में नियुक्ति की अनुशंसा इस वाद के अंतिम रूप से निष्पादन के पूर्व विभाग को प्राप्त हो चुके थे और विभागीय स्तर से विश्वविद्यालयों को अनुशंसा भेजी जा चुकी है, इसलिए उनकी नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द से जल्द संपन्न की जाए। यानी कि अब राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों के लिए नवचयनित चार इकसठ सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले पर पटना उच्च न्यायालय के द्वारा 24 फरवरी को सुनवाई की गई थी और सुनवाई के दौरान नियुक्ति की प्रक्रिया को रोक दिया गया था, लेकिन चयनित और आयोग द्वारा अंतिम प्रक्रिया पूरा कर लेने वाले को इससे बाहर रखा गया था, जिसके आधार पर विभाग के द्वारा इन सहायक प्राध्यापकों की सूची विश्वविद्यालय को भेजी गई है। एक सौ ग्यारहवां Bihar diwas पर विभिन्न विभागों का होगा प्रदर्शन। बिहार की राजधानी पटना में स्थित गांधी मैदान में Bihar diwas को लेकर कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी तैयारियों का जायजा लेने बीते दिन प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि और डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह गांधी मैदान पहुंचे। बता दें कि इस दौरान उनके साथ सिटी एसपी मध्य वैभव शर्मा, ट्रैफिक एसपी अनिल कुमार, आयुक्त के सचिव तपेश्वर प्रसाद, आरटीए सचिव राकेश कुमार, अपर जिला दंडाधिकारी विधि व्यवस्था नगर दंडाधिकारी डीईओ व अन्य पदाधिकारी मौजूद रहे। बता दें कि Bihar diwas के मौके पर अलग अलग विभागों के द्वारा अलग अलग प्रदर्शनी लगाई जाएगी, जिसके तहत श्रम संसाधन विभाग की ओर से सभी जिलों में औद्योगिक प्रशिक्षण केंद्रों में युवाओं का एक्सपोजर विजिट होगा। तो वहीं गांधी मैदान में युवाओं के लिए live demonstration, robot, three painting आदि का भी प्रदर्शनी किया जाएगा। गंगा नदी पर दो साल में तैयार हो जाएगा नया पुल। सरकार के द्वारा बिहार की राजधानी पटना से सटे गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु के समानांतर करीब एक हजार सात सौ चौरानवे दशमलव तीन सात करोड़ रुपए की लागत से फोर लेन पुल का निर्माण करवाया जा रहा है, जिसके पूर्ण होने की अवधि वर्ष 2025 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि फोर लेन पुल की लंबाई अप्रोच सहित करीब 14.5 किलोमीटर होगी। मालूम हो कि इस फोर लेन पुल के निर्माण की जिम्मेदारी बिहार सरकार के द्वारा एसपी सिंगला कंपनी को दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले इस पुल के निर्माण कार्य को पूरा करने का समय 22 सितंबर 2024 निर्धारित किया गया था, लेकिन किन्हीं कारणों से अभियान समय बढ़कर 2025 हो गई है। इस पुल के निर्माण होने से मुजफ्फरपुर, सारण, वैशाली के लोगों को सीधा लाभ मिलेगा। Rajgir में होगा Five star hotel का निर्माण। बिहार में पर्यटकों को लुभाने के लिए बहुत जल्दी सरकार के राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा Rajgir में Five star hotel का निर्माण करवाया जाएगा। बता दें कि Five star hotel के निर्माण को लेकर बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा स्थल चयन के लिए मुआयना और निरीक्षण करना था, लेकिन किन्हीं कारणों से वह बीते दिन Rajgir नहीं पहुंच सके। मिली जानकारी के अनुसार Rajgir में इस Five star hotel का निर्माण बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा Rajgir में निर्मित होटल तथागत बिहार परिसर में ही करने का प्रस्ताव है, क्योंकि यह जमीन Five star hotel के निर्माण के लिए पर्याप्त है। मालूम हो कि होटल के निर्माण हो जाने से विदेशी पर्यटक समेत देश के पर्यटक भी यहां आना काफी पसंद करेंगे, जिससे पर्यटन के क्षेत्र में बिहार आगे बढ़ेगा। रोहिणी ने Singapore में अपने पिता लालू प्रसाद यादव के लिए कराई पूजा। लालू प्रसाद यादव के सफल किडनी ट्रांसप्लांट की कामना को लेकर उनकी बेटी रोहिणी आचार्य के द्वारा Singapore में बीते दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा कराई गई। बता दें कि इस दौरान रोहिणी आचार्य ने अपने पिता लालू प्रसाद यादव और अपनी मां राबड़ी देवी से भी वीडियो कॉल के जरिए बातचीत की।
वहीं भगवान सत्यनारायण की पूजा की जानकारी रोहिणी आचार्य के द्वारा ट्वीट करके दी गई है। उन्होंने सत्यनारायण भगवान की पूजा की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, श्री सत्यनारायण भगवान ने मेरी आस्था और विश्वास को टूटने नहीं दिया और मेरी मनोकामना को पूर्ण किया। भगवान श्री सत्यनारायण से यही प्रार्थना है किसी तरह मेरे मम्मी पापा और मेरे परिवार पर कृपा दृष्टि बनाए रखे। इसी तरह रोहिणी आचार्य ने दूसरा ट्वीट कर कहा, ओम श्री सत्यनारायण नमः। आज से लगभग तीन महीना पहले भक्ति और श्रद्धा भाव से पापा के किडनी ट्रांसप्लांट हेतु उत्तम स्वास्थ्य के लिए भगवान श्री सत्यनारायण की पूजा का मन बनाया था, जो आज पूर्ण हुआ। राजद ने किया ओवैसी पर पलटवार। एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी के द्वारा अपने सीमांचल दौरे के दौरान महागठबंधन सरकार पर जमकर हमला किया गया। तो वहीं अब राजद ने ओवैसी पर पलटवार करते हुए एआईएमआईएम को बीजेपी का बी टीम बता दिया है। बता दें कि आरजेडी के प्रवक्ता एजाज अहमद के द्वारा ओवैसी पर पलटवार करते हुए कहा गया कि सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम tejaswi yadav के नेतृत्व पर विश्वास करके सीमांचल के लोगों के द्वारा महागठबंधन की रैली को समर्थन दिया गया था और जिस तरह से वहां के लोगों ने स्वयं आकर लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार और tejaswi yadav के साथ साथ सभी महागठबंधन नेताओं को सुना और जो समर्थन दिया उससे बीजेपी में घबराहट और बौखलाहट आ गई है। यही वजह है कि भाजपा अब दूसरी तरह की राजनीति शुरू कर रही है। बीजेपी यह समझ चुकी है कि अब सीमांचल में उनकी दाल गलने वाली नहीं है। यही वजह है कि उन्होंने अपनी बी टीम का सहारा लेना शुरू कर दिया है और इलाके की स्थिति और परिस्थिति को अपने हिसाब से ढालने की कोशिश कर रही है। मोहम्मद कैफ ने मैच में लपके दो अविश्वसनीय कैच। बयालीस साल के मोहम्मद कैफ आज भी उतने ही फिट है जैसा वह पहले हुआ करते थे। बता दें कि यह बात हम नहीं बल्कि उनके खेल को देखकर कहा जा सकता है। दरअसल मोहम्मद कैफ ने बीते दिन शनिवार को लीजेंड्स लीग क्रिकेट में इंडिया महाराजास की तरफ से खेलते हुए एशिया लायंस के खिलाफ दो ऐसे कैच लपके जो बिल्कुल अविश्वसनीय था। बता दें कि सबसे पहले मोहम्मद कैफ ने खेल के नौवें ओवर में कवर्स की दिशा में उपुल थरंगा को एक हाथ से ड्राइव लगाकर शानदार कैच लपका, तो वहीं दूसरा कैच उन्होंने पारी के सोलहवें ओवर की तीसरी गेंद को आगे बढ़ते हुए बाय और ड्राइव लगाते हुए दर्शनीय कैच लपका। बता दें कि उनके द्वारा किया गया यह दोनों कैच फैंस को खूब पसंद आ रहा है और बयालीस की उम्र में इस तरह के कैच पकड़ने पर फैंस कह रहे हैं कि शेर अभी बूढ़ा नहीं हुआ है। बता दें कि बीते दिन खेले गए इस मैच में एशिया लायंस के द्वारा इंडिया महाराजास की टीम को पचासी रनों से हरा दिया गया। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है।
भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपये और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज़्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, रवि कुमार राम, कुमारी संजना, अनवर करीम खान, नुनू गोलू कुमार, एच के मल्होत्रा, शंकर मुखिया, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, रविशंकर, दीपक कुमार यादव, अर्जुन राम, सतीश कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, पवन सिंह। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार युवाओं में स्किल को बढ़ाने के लिए सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाया जाना चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।